Hi, welcome to Srijan India. FASTag क्या होता है? FASTag एक छोटा सा Radio-frequency ID tag होता है जो अगर आप अपनी गाड़ी में लगा लेंगे, विंड स्क्रीन में आगे लगा लेंगे, तो इससे क्या होगा कि आप पोल बूथ्स में जब अपना व्हीकल क्रॉस करेंगे तो पोल बूथ्स में जो आपको पैसे देने पड़ते हैं, पोल चार्ज देना पड़ता है, वो आपको कैश देने के बजाय वो ऑटोमेटिकली इस RFID के थ्रू आपके अकाउंट से उतना मनी डिडक्ट हो जाएगा। This is called RFID। अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ने इसे मैंडेटरी कर दिया है। हर व्हीकल में एक RFID install करना ज़रूरी हो गया है, मैंडेटरी कंपलसरी हो गया है। अब हम देखते हैं कि ये FASTag एक्चुअली है क्या और ये कैसे ऑपरेट करता है। See, FASTag is a perfect new age solution for payments at toll plaza. Toll plaza क्या होते हैं? जितने भी national highways होते हैं इंडिया में, वो सारे हाईवेज़ या तो गवर्नमेंट बनाती है या फिर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू बनते हैं। अब इन हाईवेज़ को बनाने में कॉस्ट होती है एक, और ये कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती है। That is why government क्या करती है, वहाँ पे कुछ कुछ डिस्टेंस पे toll plaza बना देती है। इन toll plaza का क्या काम होता है कि जो भी व्हीकल उस हाईवे को यूज़ कर रहे हैं उन सारे व्हीकल्स को toll plaza में एक टोकन अमाउंट देना पड़ता है फॉर यूजिंग that road. अब ये जो मनी का एक्सचेंज होता है, अगर ये मैनुअली हो रहा है, कैश के थ्रू हो रहा है, तो इससे क्या होता है, टाइम बहुत कंज्यूम होता है। कई बार इससे लंबी लंबी क्यूज़ हो जाती है, फ्यूल वेस्टेज होता है, और कई बार मैनुअल because interaction हो रहा है तो इसमें कई बार हम देखते हैं कि लड़ाइयाँ हो गई हैं या फिर ऐसा कुछ डिसऑर्डर भी हो सकता है। सो गवर्नमेंट ने अब क्या किया है कि एक FASTag का सिस्टम बनाया है। एक छोटा सा चिप है जिसको आप अपनी गाड़ी में लगाएंगे। So whenever you are crossing that toll booth, you do not have to make any transaction there. Automatically the money would be deducted from your this FASTag account. अब ये जो FASTag है ये एक कॉन्टैक्टलेस टोल कलेक्शन सिस्टम है that allows cashless payment using radio frequency identification technology. ये क्या है? ये एक पैसिव RFID है। देखो, ये जो टैग आप लोगे ना, ये आपकी गाड़ी के विंड स्क्रीन में लगा है। ये जो टैग होगा ये इलेक्ट्रॉनिकली स्टोर करेगा। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जो पैसिव में क्या होता है कि ये जब भी पैसिव आईडी किसी एक्टिव कलेक्टर के पास जाती है तो इसमें जो भी इंफॉर्मेशन स्टोर है वो जो एक्टिव कलेक्टर है जो toll plaza में लगा होगा वो इस इंफॉर्मेशन को रीड कर सकता है। And by reading this information जो toll plaza में रिसीवर लगा है वो रिसीवर आइडेंटिफाई कर लेगा कि ये कौन सा व्हीकल है, इस व्हीकल में जो RFID लगा है उसमें कितने पैसे लगे हैं, इसका इन टाइम क्या है, और उसके अकॉर्डिंग वो आपसे उतने पैसे डिडक्ट कर लेगा। फाइन। सो ये एक पैसिव RFID का यूजेज है ये।
By affixing an active FASTag on your vehicle's windscreen, you can pass through toll plazas without stopping for physical cash transaction. So, FASTag is simple. एक re loadable tag है ये, which enables automatic deduction of toll charges from its linked bank account. अब ये जो FASTag है इसमें या तो आप जैसे वॉलेट होते हैं, पेटीएम वॉलेट होते हैं, ऐसे आप इसमें कुछ मनी स्टोर कर लो अपनी कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग और उससे वो मनी डिडक्ट हो जाएगा। The other way is you can link this FASTag to your bank account so that आपके बैंक अकाउंट से डायरेक्टली ट्रांजेक्शन हो जाएगा। फाइन। अब ये जो FASTag है इसको कौन प्रमोट कर रहा है? इसे Ministry of Road Transport and Highways, National Highway Authority of India, Indian Highway Management Company Limited और NPCI, ये सब मिलके इसको प्रमोट कर रहे हैं, बैक कर रहे हैं। अब इसके बेनिफिट्स क्या होंगे? पहला benefit, saves fuel and time. आपकी गाड़ी जितना कम समय पर एक प्लाजा में रुकेगी, पोल बूथ प्लाजा में, उतना ही कम आपको फ्यूल लगेगा और उतना ही आपका टाइम सेव हो जाएगा, right. So this is a big benefit. Then SMS alert आपको तुरंत आ जाएगा। जैसे ही आपका व्हीकल क्रॉस हुआ है, you would immediately get an SMS on your registered mobile number कि following money has been deducted from your account and this is the timing, this is the place and this is the other information available. And it can be managed online. जैसे आप अपना वॉलेट रिचार्ज करते हो, ऐसे ही आप अपना RFID भी रिचार्ज कर सकते हैं। आपको कैश कैरी नहीं करना पड़ेगा। एक वेब पोर्टल मिलेगा जिसमें आप अपने ग्रीवेंसेस रिड्रेस कर सकते हैं वहाँ पे। सो ये जो FASTag आप चिप लोगे इसकी वैलिडिटी 5 इयर्स होगी। It can be recharge as per the requirement. अगर हम इसमें एडिशनल बेनिफिट देखें, सी ये जो पिलर्स है ना, I wanted to tell you कि ये जो चीज़ें हैं जैसे एनवायरनमेंटल, सोशल, इकोनॉमिक, है ना, एडमिनिस्ट्रेटिव, ये कुछ पिलर्स हैं, आप इनको हर जगह यूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल एनवायरनमेंटल में इससे एयर पॉल्यूशन कम होगा इनडायरेक्टली, यस, because अपना फ्यूल कम लग रहा है, व्हीकल कम समय तक कंजम्पशन उसमें कंबशन हो रहा है, so that is why air pollution भी हमारा कम हो रहा है। इससे पेपर का यूजेज कम हो रहा है because सब डिजिटल ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं, कंजम्पशन ऑफ फ्यूल कम है, टोल पेमेंट का जो हैसल है इससे आपका जर्नी कन्वीनियंट हो रहा है, एडमिनिस्ट्रेशन भी कन्वीनियंट हो रहा है। एनालिटिक्स, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एनालिटिक्स क्या होता है कि ये जो पोल प्लाजा रहेंगे, है ना, ये सारा डेटा रिकॉर्ड करेंगे कि किस टाइम पर, किस पीरियड पे, है ना, किन डेज पे ज़्यादा ट्रैफिक होता है, तो इसके अकॉर्डिंग हम ट्रैफिक मैनेजमेंट ज़्यादा बेटर वे में कर सकते हैं। तो जो ट्रैफिक जैम्स हो रहे हैं या फिर आगे किसी हमें डिज़ास्टर रिलेटेड चीज़ों से हमें कोप अप करना है एडमिनिस्ट्रेशन को, so all these things could be addressed. Fine. Then economic, obviously सबसे ज़्यादा वैल्यू होता है मैन आवर्स का, है ना, कितना उसमें आपके मैन आवर्स लगे हैं। अगर ये ऑटोमेटाइजेशन हो जाएगा तो मैन आवर्स हमारे सेव हो जाएंगे। So that would be a boost to the economy. Then smart and optimized vehicular movement is again a good thing. So is it compulsory? Yes. अभी कुछ रिलैक्सेशन दिया है, बट ओवर the time ये मैंडेटरी होने वाला है, right? This is going to be mandatory. ये आप टू व्हीलर, फोर व्हीलर, आपका ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल, हर व्हीकल में आपको लगाना पड़ेगा ये। Then presently 240 toll plazas अभी ऑपरेट कर रहे हैं national highways पे, जहाँ पे ये अभी वर्किंग है। इसकी फ़ी 200 रुपी है। इसमें कुछ डिस्काउंट्स या ऑफर्स भी चल रहे हैं, you can have a look on that. Then इसको लेने के लिए आपको रिक्वायरमेंट होगा आपकी गाड़ी का RC, registration certificate, photo of owner and know your customer का कोई भी identification proof, you can use it. This is non transferable. अगर आप अपना व्हीकल बेच रहे हैं तो जो नया व्हीकल होगा उसके लिए नया RFID लेना पड़ेगा and it is valid all over the country. आप दिल्ली का व्हीकल लेके आप साउथ में जा सकते हैं, ईस्ट जा सकते हैं, all over India you can go anywhere. So this is about the FASTag overview. All right, what is FASTag, why is it required, what is the functioning, ये एक पैसिव RFID है, इससे बेनिफिट्स क्या होंगे, इसको प्रमोट कौन कर रहा है, कौन से इंस्टीट्यूशंस हैं। Fine, so that is all. Thank you for watching this video. Take care.